Hello everyone, welcome to Click Classes. देखिए, आपने कई बार एटॉमिक मॉडल्स पढ़ते वक्त ये बात जरूर सुना होगा कि एटम का 99.9% मास उसके न्यूक्लियस में होता है, यानी कि आप कह दीजिए कि सारा का सारा मास न्यूक्लियस में है और बाहर सिर्फ थोड़ा सा मास है। तो ऐसा क्यों कहा जाता है? न्यूमेरिकल से हम लोग इसको समझ सकते हैं, न्यूमेरिकल डाटा से इसको प्रूव किया जा सकता है। कैसे? लेट टेक एग्जाम्पल, जैसे हम लोग एक एग्जाम्पल ले सकते हैं हाइड्रोजन एटम का। uh, इसमें न्यूक्लियस में सिर्फ एक प्रोटॉन होता है और बाहर सिर्फ और सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन होता है। तो यानी कि न्यूक्लियस का मास यहाँ पर, इस न्यूक्लियस का मास प्रोटॉन के मास इक्वल होगा और जो आउटसाइड का मास है वो इलेक्ट्रॉन के मास के इक्वल होगा। तो हम लोग अगर मास ऑफ प्रोटॉन देखें तो वो होता है one point six seven into ten to the power minus twenty seven K G और मास ऑफ इलेक्ट्रॉन जो होता है वो होता है nine point one into ten to the power minus thirty one kilogram. तो अगर आप इन दोनों मास का रेशोज लेंगे और इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए आपको ये रिलेशन मिल जाएगा, mass of proton is 1837 times of mass of electron. It means that, इसका मतलब क्या है कि अगर आप इलेक्ट्रॉन का मास एक किलोग्राम मानते हैं तो आपको प्रोटॉन को 1837 किलो का मानना पड़ेगा, यानी कि 1837 किलो का। अब ये कुछ ऐसा ही कंपेरिजन है कि आप एक चींटी का मुकाबला एक हाथी से कर रहे हैं। तो यानी कि न्यूक्लियस के अंदर में 1837 किलो की कोई चीज़ बैठी हुई है और न्यूक्लियस के बाहर एक किलोग्राम की कोई चीज़ है। तो आप यही तो कहेंगे कि अबाउट 99% मास कहाँ है? न्यूक्लियस में, और बाहर सिर्फ क्या है आपका 1% मास है। तो आप इसको डिवाइड कर कर इस रेशो को देखिएगा आता है या नहीं आता है। ऐसे ही और वीडियोज़ के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें।